Hello बच्चों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में जिसमें डिस्कस करेंगे UP Police Exam Update. मतलब एग्जाम अपडेट क्या है, एग्जाम से रिलेटेड बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है, क्योंकि आपको पता है एग्जाम डेट ऑलरेडी आउट हो चुका है। 17 और 18 फरवरी को आपका एग्जाम कराया जाएगा दो दो पालियों में, राइट। तो UP Police Constable जो भर्ती है, आपकी बार जो एग्जाम कराया जा रहा है 17-18 फरवरी को, उसके रिगार्डिंग एक नोटिस आया है और नोटिस में क्या क्या है वो कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। और साथ में ओ एम आर सीट जिस पे आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा उसका पैटर्न क्या रहने वाला है, कैसे आएगा, वो सारा कुछ इस नोटिस में दिया गया है। तो ये आपको देख लेना है, अदरवाइज़ आपको परेशानी होगा एग्ज़ाम में, या फिर जो भी फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम देने जा रहे हैं आपकी बार, चाहे वो यूपी पुलिस का एग्ज़ाम आपने फॉर्म फिलअप किया है फर्स्ट बार, बहुत लोगों ने पहले भी किया होगा तो उनको कुछ आइडिया होगा, बट कुछ चेंजमेंट किया जा रहा है आपकी बार, आपको बहुत पता ही है। तो इससे आप लोग को देख लेना है पूरा वीडियो, राइट। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, अदरवाइज आपका डाउट बना रहेगा, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। चैनल पर हमारे फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं, चैनल को लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे अपडेट इन्फॉर्मेशन जो भी है सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, सो वहाँ पर भी ऐड हो जाइएगा। जो भी अपडेट रहेगा छोटा बड़ा वहाँ पर हम आपको अपडेट करते रहेंगे। तो चलिए लेके चलते हैं ऑफिशियल जो नोटिस रिलीज़ किया गया है उस पर। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये नोटिस जो जारी किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, क्योंकि एग्ज़ाम ही यूपी पुलिस का है, तो ये देख सकते हैं लिखित परीक्षा की प्रक्रिया का प्रकाशन यहाँ पे किया गया है। और इस नोटिस में आप देख सकते हैं क्या क्या दे रखा है। ये जो नोटिस है ये ये एडिट वगैरह किया नहीं है भाई साहब, 7 फरवरी का नोटिस है, सो मेरे द्वारा एडिट नहीं किया गया है, ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिएगा। 7 फरवरी 2023 का ये नोटिस जारी किया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। थोड़ा सा नीचे आएंगे, ज़्यादा ये कुछ पढ़ने ये पढ़ सकते हैं। पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञप्ति दिनांक 23/12/2023 के अनुक्रम में अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन प्राप्त हुए। जिन अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र सही पाए गए उनसे वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित परीक्षा ओ एम आर बेस में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। एक नंबर में दिया गया है लिखित परीक्षा के प्रश्न पत्र की संरचना निम्नवत होगी, इस प्रकार आपका होगा। ये सभी को पता ही होगा क्योंकि आपने फॉर्म भरा है तो तैयारी भी बेसिक बात है कि आप तैयारी कर रहे होंगे, राइट। और जो अभी भी नहीं कर रहे हैं भाई साहब उनका कुछ होने वाला नहीं है। विषय 1 जो सामान्य ज्ञान ये रहेगा, विषय 2 सामान्य हिंदी, विषय 3 में जो रहेगा आपका संख्यात्मक और मानसिक योग्यता और मानसिक अभिरुचि, बुद्धि लब्धि एंड तार्किक क्षमता, मतलब ये रीजनिंग है आपका होने वाला है और ये चीज़ दे रखा है, राइट। 150 क्वेश्चन रहेंगे, 150 अंक के रहेंगे, 2 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा, मतलब 120 मिनट, राइट। प्रत्येक प्रश्न एक प्रश्न जो होगा वो दो दो नंबर का होगा, यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया है। प्रत्येक सही उत्तर के लिए 2 अंक है, इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, राइट। तो 300 नंबर का ये पेपर होने वाला है, 150 क्वेश्चन जो होने वाला है, 2 घंटे का समय दिया जाएगा। ओ एम आर बेस पे ऑलरेडी आपको पता ही है कि ओ एम आर सीट पे होगा, ओ एम आर सीट भी आपको दिखाने वाला हूँ मैं, तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है। और परीक्षा में ऋणात्मक अंक का प्रावधान भी है, प्रत्येक गलत उत्तर पर अथवा किसी एक प्रश्न के उत्तर में से अधिक विकल्प गोला भरने पर आपका जो आंसर जो है वो गलत माना जाएगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा है उत्तर को गलत उत्तर माना जाएगा तथा ऐसे प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव ऋणात्मक, मतलब कि zero point five negative mark का यहाँ पे प्रदान किए जाएंगे आपको, मतलब निगेटिव मार्किंग भी है। वो मैं उत्तर पत्रक, ये जो पत्रक है गोला भरने के लिए केवल काला नीला बॉल पेन पॉइंट इस्तेमाल करें। तो ये आपको समझ लेना है कि आपको काला पेन या फिर नीला बॉल पॉइंट पेन ही आपको लेके जाना होगा। उसके बाद सात नंबर पे जो पॉइंट है ओ एम आर उत्तर पत्रक भरने के लिए उदाहरण के लिए नीचे परीक्षा केंद्र कोड अनुक्रमांक सॉरी अनुक्रमांक प्रश्न पुस्तिका क्रमांक को भरने अंकित करने की विधि दी गई है। इसी प्रकार से आपको अपने परीक्षा केंद्र कोड अनुक्रमांक मतलब कि रोल नंबर जो होता है, प्रश्न पुस्तिका क्रमांक और पाली अपने ओ एम आर उत्तर पत्रक पत्रक में जो यहाँ पे है भरना अंकित करना होगा। तो ये देखिए इस तरीके का आपको मिलेगा, राइट। यहाँ पे आपको ये एक नंबर में रहेगा परीक्षा केंद्र कोड भरना होगा, दो नंबर में आपको यहाँ पे मिलेगा अनुक्रमांक और यहाँ पे तीन नंबर में आपको भरना होगा प्रश्न जो ये ये प्रश्न पुस्तिका का कौन सा नंबर आपको मिला है, कौन सा बुकलेट नंबर मिला है वो आपको भरना होगा और कौन सा पाली में आपका एग्जाम करा जाएगा, फर्स्ट या द्वितीय, तो वो आपको देख लीजिए। इस तरीके से आपको गोला करना है, मतलब जो आपका ब्लू पेन है बॉल पॉइंट या फिर ब्लैक बॉल पॉइंट पेन से ही आपको करना हो। इस तरीके से आपको आंसर भरना हो, मतलब कि इसमें जैसा दिखाई दे रहा है ना पूरा गाढ़ा होना चाहिए, मतलब कि ये नहीं कि आधा है। इस तरीके से भरने पे आपका उत्तर को गलत ठहरा दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका करेक्ट होगा, राइट। ये नहीं कि इसमें भर दिए, थोड़ा सा इसमें भी भर दिए दूसरे वाले गोले में भी, तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। रॉन्ग मतलब उदाहरण एग्जाम्पल में दिया है। इस तरीके से आप फॉर्म मतलब एग्जाम आंसर शीट पे मतलब ओ एम आर शीट पे भरिएगा तो गलत हो जाएगा। टिक भी आपको नहीं करना है, नहीं तो गलत हो जाएगा। और इस तरीके से आधा भी भरिएगा तो भी आपका गलत हो जाएगा। और दो दो विकल्प, बहुत सारे वैसे बच्चे होते हैं ना, पहले एक कोई भर देता है फिर उसको बाद में ध्यान में आता है कि नहीं ये नहीं ये आंसर होगा, तो ये नहीं ये होगा, तो वो भी आपका गलत हो जाएगा, राइट। तो जो भी आंसर भरे सोच समझ के ही भरे, जो आपको कंफर्म हो कि ये सही है तो ही आप उसको फिलअप करें, अदरवाइज़ ना करें। और थोड़ा सा मैं आपको कहूँगा जो फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम देने जा रहे हैं वो इस तरीके का ओ एम आर शीट मिलता है, आप थोड़ा सा निकलवा लीजिएगा, निकलवा के थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिएगा इस पर भी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं ना गोला करने में भी इधर पता लगे गोला के बाहर चला गया, गोला के इधर आ गया, तो ऐसे भी बहुत सारे बच्चे हैं। तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो भी ऐसा मतलब तो एक बार आप लोग ऐसा ज़रूर करिए। और आप जो और प्रैक्टिस सेट लगा ही रहे होंगे तो मैं ज़्यादा कहूँगा कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो ऑनलाइन मॉक लगा रहे हैं, तो ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट अब ना लगाइए, ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ऑफलाइन एग्ज़ाम है तो ऑफलाइन की तरह ही टाइम दो घंटे का मैनेज करके आप लोग प्रैक्टिस सेट लगाइए और ओ एम आर सीट पे ही लगाइए, तब जाके आपको पता चलेगा आप कितना टाइम, क्योंकि ऐसे टिक करने में और ऐसे गोला भरने में बहुत अंतर होता है भाई साहब, समझ में आ रहा है ना।
तो ये सारा चीज़ दे दिया गया है, बाकी ये जो बताया गया है वही चीज़ है। हाँ, उसके बाद अलग अलग पालियों में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, तो नॉर्मलाइजेशन भी होगा, ये फिक्स है, यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। ओके, प्रश्न पत्र में किसी प्रकार के प्रश्न के गलत होने या प्रश्न के सभी उत्तर विकल्पों के उपयुक्त न होने पर ऐसे प्रश्नों को निरस्त कर दिया जाएगा और उसके बाद उन निरस्त प्रश्नों के अंकों का वितरण में उच्च न्यायालय इलाहाबाद में रिट याचिका इतने संख्या पवन कुमार अग्रही बनाम इतना लोक सेवा आयोग में स्वीकृत विधि व्यवस्था के निम्न सूत्र के अनुसार की जाएगी। मतलब सीधा सीधा कहें तो अगर ऐसा कुछ आता है कि आपका क्वेश्चन ही गलत है या फिर ऑप्शन ही सारा गलत है, तो आपको सीधा सीधा कहें तो उसका या तो सभी को नंबर मिल जाएगा, वो सभी को मिल जाएगा, राइट, आप टेंशन ना लीजिए। उसके बाद बोर्ड द्वारा लिखित परीक्षा के लिए विस्तृत पाठ्यक्रम बोर्ड की विज्ञप्ति संख्या ये जो दे रखा है, और प्रकृति का पाठ्यक्रम ये जो दे रखा है यहाँ पे, और परीक्षा के पश्चात पाठ्यक्रम से संबंधित मामलों पर कोई अपील या नहीं, नहीं की जा सकेगी। ये नहीं कि आप एग्ज़ाम के बाद बोले कि ये सिलेबस नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, ऐसा कुछ आपका मान्य नहीं होगा, राइट। तो यहाँ पे ये साफ साफ दे रखा है, तीन पेज का नोटिस था जो कि मैंने पूरा बता ही दिया आपको। बाकी आपको कोई भी इस नोटिस के रिगार्डिंग या फिर एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप लोग मैसेज कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन बता सकते हैं, जो है आपका डाउट वो क्लियर कर दिया जाएगा। बाकी मैंने बताया ना, प्रैक्टिस सेट आप जो लगा रहे हैं ना, ऑफलाइन मोड में ही लगाइए भाई साहब, राइट। ऑफलाइन मोड में ही एक टेस्ट लगाइए, ओ एम आर शीट पे भर के आप लोग देखिए, तभी आपको आपको क्लियर हो पाएगा कि आप दो घंटे का टाइम सेट करके एक प्रैक्टिस सेट लगाइए, डेली एक कम से कम लगाइए, तभी जाके आपको क्लियर हो पाएगा कि हम कितना इसमें पानी में हैं। ऑनलाइन मॉक लगाने में और ऑफलाइन लगाने में बहुत अंतर होता है। ऐसे टिक कोई भी कर देगा और ऐसे गोला भरने में ना टाइम लगता है, तो वो आप करिए क्योंकि एग्ज़ाम आपका बहुत नज़दीक है। ओके, बाकी एडमिट कार्ड भी बहुत जल्द, मतलब कि दस तारीख के बाद आपका एडमिट कार्ड, एग्ज़ाम सिटी भी आपको रिलीज़ कर दिया जाएगा और दो दिन पहले आपको एग्ज़ाम डेट भी आपका, मतलब कि एग्ज़ाम सेंटर जो है वो भी आपका आ जाएगा। बाकी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए चैनल को लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए। टेलीग्राम से जरूर ऐड हो जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है।